नमस्कार बनार्षी थाली में मैं सिंप्य ग्ररी आपका स्वागत करती हूँ आज हम बनाने जा रहे हैं साही मस्रूम इसी बनाने के लिए हमें सक्षे पहले चाहिए मस्रूम कटे हुए प्याज कटे हुए टमाटर टोमेटो प्यूरी गार्लिक जिंजर का पेस्ट काजू बादाम खस-खस देशी घी नमक कसुरी मेथी हरा धनिया सबसे पहले कढ़ाई में घी या तेल गरम करते हैं अब हम इसमें कटे हुए मश्रूम को तल लेते हैं इसे हम दो मिनट के लिए ढख देते हैं ताकि पानी होता है वह निकल आए और अच्छी तरह से यह जाता है और अब हम इसमें नमक डाल लेते हैं पानी जब थोड़ा रह जाए तब हम इसे निकाल लेते हैं अब हम इसमें थोड़ा घी डालते हैं और उसे गरम परते हैं इसमें जीरा डालते हैं पेशपत्ता लाल मिर्च खड़े मसाले जो हमारा इलाइची है दाल चीनी लॉम इसको हम अच्छी तर से भूल लेते हैं अब हम इसमें गार्लिक और जिंजर का पेश्ट आलते हैं इसे भी थोड़ा भूल लेते हैं अब हम इसमें कटे हूए प्याज को डालते हैं इसे अच्छी से चलाते हैं अब इसमें हम कटे हूए तर्माटर डाल लेते हैं कि थोड़ा सा पानी डाल देते हैं आधा कप के लगब अब हम इसे ढग देते हैं तब तक हम अपने ग्रेवी के लिए मसाले तयार पर लेते हैं हमने जो पाजू बदाम और यह भीगे हुए खसकस लिये हैं इसे हम पीछ लेते हैं बदाम को हमने भीगा कर उसका छिलका उतार लिया है इसमें में थोरा से दूत डाला है जिससे यह असानी से पीच जाएगा हुआ है मैं पेस्ट तयार हो चुका है अब शक्कान कर लेते हैं एसे भी हम खाली कर लेते हैं और ब्लेंडर में जुआ पिस्ट लेते हैं हम आप आप पानी के साथ ही निकालते हैं तक देके आँए है- सब्सक्राइब से टेल डालते हैं देसी घी का प्यूग किया है कि सब्सक्राइब दूदा तो में तोमेटो प्यूडी डालते हैं अच्छे तरह से चला लेते हैं यह हमने कसूरी मेथी को इसमें फ्लेवर के लिए डाल लिया है इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है अब यह हमारा जो हमने पेस्ट अभी बनाया है उसे भी डाल का भूल लेते हैं कि थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं अब यह हम इसे ढख देता हैं लगभग दो मिनट के लिए इसमें जब उबाल आने लगे तो इसे बीच-बीच में चलाते रहते हैं अब हम इसमें थोड़ा नमक एड़ कर लेते हैं और यह हमने डाला कस्मीरी लाल मिर्च इसके इसका कलर बहुत ही अच्छा होता है अब हम इसमें काजू बदाम खस-खस का पैस डाल लेते हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं 2-3 मिनट पकने के बाद इसमें हम आधा चम्मच लगभग चीनी डालते हैं अच्छी तरह से चला लेते हैं अब हम इसमें मश्रूम डालते हैं और दो मिनट के लिए इसे ढग देते हैं दो मिनट के बाद हम इसे दुबारा से चेक कर लेते हैं यह हमारा मश्रूम पक चुपा है अब हम इसे सर्विंग ट्रेम में निकाल कर प्रेम से सजा लेते हैं और इसे सर्फ करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगते हैं तो प्लीज लाइक, शेयर और कॉमेंट कीजें धन्यवाद खन्यवाद प्रुम टराल झाल